हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं bhoomika makeover से। देखिए, जब भी आपके सैलून में या आप बिगनर हैं, नए नया सीख रहे हो, जब भी आपको लॉन्ग बालों में कुछ स्टाइल करना हो कि आपको बालों की लेंथ भी छोटी नहीं करानी है और आपको स्टाइल भी चाहिए, तो देखिए मोस्टली लोग दिखाते हैं कि स्टेप्स वगैरह कट करा लो, पर देखिए स्टेप कट आप कराते हो तो स्टेप्स तो नीचे नीचे ही आएँगे, तो फिर फ़ायदा नहीं, वो आप पोनी बनाओगे तो आपका हेयर स्टाइल हो नहीं पाएगा। तो देखिए ये वाला मैं मोस्टली बहुत लॉन्ग जो हेयर होते हैं तो मैं बहुत से कस्टमर का ये वाला कट करती हूँ, तो मैंने सोचा आज मैं आपको इसकी वीडियो डालती हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको अपने बालों को गीला करना है, बहुत अच्छे तरीके से उनको गीला करना है। और हमेशा मैं आपको एक चीज़ बोलती हूँ, जब भी आप कोम लगाते हो आप अपने हेयर में, तो पूरे ऊपर से लेके नीचे तक लगाना है। ऐसा नहीं है कि आपको नीचे ही आपको कोम करनी है सिर्फ बालों पे जिनकी कटिंग कर रहे हो, आपको पूरे स्कैल्प से लेके आपको लेंथ तक आपको अच्छे तरीके से कोम करनी है बालों में। कोई भी बाल आपका ऐसा ना हो कि अटका हुआ है, बीच में अड़चने पड़ी हुई हैं, तो ये चीज़ें ध्यान रखें। तो देखिए मुझे इनके जो डैमेज हेयर थे नीचे के, जो मुझे लग रहा था कि जिनको ज़रूरत है कटने की, मैंने बहुत ज़्यादा लेंथ भी उनकी छोटी नहीं की क्योंकि उनको बालों को छोटा नहीं कराना था। तो ये देखिए जिस तरीके से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, मैं हमेशा आपको बोलती हूँ जब भी आप कटिंग करें तो हमेशा गाइडलाइन से करें। ऐसा नहीं है कि आपने सीधा कैंची चला दी और आपका कटिंग हो गई है। देखिए मैं इतने टाइम से कर रही हूँ, मैं चाहूँ तो एक कैंची में भी एकदम कैंची चला के हेयर कट कर सकती हूँ, बट मैं हमेशा आपको बताने के लिए, दिखाने के लिए फिंगर्स की हेल्प से आपको बताती हूँ कि इस तरीके से अपनी ग्रिप को एकदम अच्छे तरीके से बालों को पकड़ के बालों की कटिंग करनी है और हमेशा एक एंगल पे करना है। ये नहीं है कि आप कहीं से भी कोई बाल उठाना है। आपको देखिए बीच में जो बॉक्स एरिया मैंने हमेशा आपको बताया, उस एरिया से उठा के आपको उसी की गाइडलाइन से हेयर कट करना है। तो देखिए मैंने पीछे से उनके स्ट्रेट बाल कर दिए थे जो डैमेज हेयर बाल थे। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे आपको ऐसा कौन सा कट करना है कि आपका ये डिज़ायर भी पूरा हो जाए कि आपको बालों में कोई स्टाइल भी करना है और बालों को लॉन्ग भी रखना है। तो ये देखिए मेरी इन कस्टमर को बालों को छोटा भी नहीं कराना था, तो मैंने इस तरीके से उनके थोड़े से आगे से बाल निकाले हैं। देखिए कई लोग क्या करते हैं कि आगे से बालों को छोटा कराना होता है तो पूरा एयर से एयर पार्टिंग लेके काफ़ी ज़्यादा बालों को आगे से छोटा करा लेते हैं, तो वो कई बार पोनी बहुत पतली बनती है तो वो अच्छी नहीं लगती बिल्कुल भी। तो ये देखिए जब भी आपको हो के हमें आगे से थोड़ा फ्लिक करानी है और बालों को लॉन्ग भी रखना है, तो देखिए ये वाला स्टाइल बहुत अच्छा लगता है बालों में।
तो ये देखिए, जैसे मैं आपको वीडियोस में दिखा रही हूँ कि इस तरीके से मैंने थोड़े से दोनों साइड से मैंने बाल निकाले हैं और दोनों साइड से बाल निकालने के बाद मैंने रेज़र कट दिया है हल्का। बहुत लॉन्ग रेज़र भी नहीं दिया है, बिल्कुल हल्का सा ऐसे कि जो कान के आपके पीछे आ जाए बालों में, जो कि पोनी बनी होती है तो बहुत अच्छा लगता है। और देखिए मैंने, आप मेरी वीडियोस में देखिए इनके बाल उठाने का जो तरीका है, इस तरीके से अपनी फिंगर की हेल्प से बालों को उठा के लेयर दें कि जो कि आप आगे से फ्लिक जो निकालते हो वो निकली हुई अच्छी लगे। ऐसा नहीं कि आपने उठाया और काट दिया। देखिए उठाया और काट दिया से कभी भी बालों में बाउंस नहीं आएँगे। ये देखिए इस तरीके से जो मेरी कोम को पकड़ने का तरीका है, आप वो चीज़ देखिए। और देखिए इस तरीके से आपको 90 डिग्री पे पीछे की साइड ले जाके आपको बिल्कुल इक्वल काटना है। इससे क्या होगा कि इससे बालों में लेयर बहुत अच्छी आएँगी। ये देखिए जिस तरीके से मैं आपको वीडियोस में दिखा रही हूँ, ये देखिए बहुत अच्छी लेयर आई है। इनको आपको कोई ड्रायर से सेट करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से ये देखिए। और मैंने जो सारे बाल थे, मैंने आगे के थोड़े बालों को पीछे सेटिंग क्लिप में लगा के उनके मैंने इन, इनको थोड़ा सा अपने इनका फोरहेड बहुत ज़्यादा ऊंचा था तो इनको था कि मेरा फोरहेड बहुत बड़ा है, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा इनको आगे से ऐसे विंग करके थोड़ी थोड़ी फ्लिक छोटी छोटी, जब भी आप इस तरीके से विंग करते तो हमेशा ये चीज़ें ध्यान रखें कि आइज़ से नीचे लें। कई लोग आइज़ से ऊपर बालों को करते हैं तो वो ट्रिम वगैरह शेप करने में, उनको अच्छे तरीके से उसमें लेयर देने में वो बहुत छोटी हो जाती हैं और जो वो बहुत छोटी होती है तो वो बहुत अजीब लगती हैं। इन चीज़ों का आप हमेशा ध्यान रखें। ये देखिए इस तरीके से मैंने इनको, कई लोग इसको साधना कट भी बोलते हैं, कई इनको विंग भी बोलते हैं, कई इनको बैंग भी बोलते हैं, इनको बहुत मतलब सबका अपना अपना तरीका है इनको। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इनका माथा भी कवर किया और इनका ये इनकी एक डिज़ायर थी, इनकी इच्छा थी कि मेरे बालों को लॉन्ग भी रखें और मेरे बालों का एक स्टाइल भी हो जाए। तो ये देखिए जब भी आपके सैलून में या आप घर में किसी का करते हो तो जब आपका ऐसा मन हो कि आपको इनको स्टाइल भी चाहिए और लेंथ भी छोटी ना हो, तो इस तरीके से आप काट सकते हो, ये बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए मैं पूरे तरीके से इसको करने के बाद मैं इसमें हल्की हल्की लेयर दे रही हूँ कि वो एकदम स्ट्रेट ना गिरे, एकदम थोड़ी तरीके से एक लेयर आती है तो वो अच्छी दिखती है। देखिए जैसे मैं आपको वीडियोस में दिखा रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से आप अपनी कोम को नीचे की डायरेक्शन में लेके जब उसको ऊपर की तरफ लेके जाओगे तो वो बहुत अच्छी लेयर देता है एक। ये देखिए इस तरीके से। देखिए अब मैंने दोनों साइड से इनको चेक किया है, कहीं से बड़े या छोटे तो नहीं है। और देखिए हमेशा ध्यान रखें जब भी आप कटिंग करते हैं तो बहुत तसल्ली से करें, बहुत तसल्ली से, बहुत आराम से, ध्यान से करें। ऐसा नहीं है कि कटिंग में फटाफट फटाफट कर दिया, क्योंकि देखिए कटिंग एक ऐसी चीज़ है कि बहुत तसल्ली से आप आराम से करोगे तो उतना ही अच्छा आपका haircut होगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने पहले मैंने इनको आगे लेके किया, फिर मैं इनको पीछे लेके चेक करूँगी कि लेयर एकदम इक्वल तो हैं।
तो ये देखिए, ये चीज़ ध्यान रखिए। देखिए, कई बार होता है कि हम दिखाते कुछ और है, बताने में बहुत कन्फ्यूज़न होती है। haircut एक ऐसी चीज़ है, तो बस आप जितना आप सुनने पे है उतना आप वीडियो को भी पूरा देखिए तो आपको पता चलेगी। देखिए कितने अच्छे तरीके से ये लेयर आई हैं। अब मैंने इनके पूरे बालों को कोम करके ये देखिए इस तरीके से पीछे से मैंने स्ट्रेट कर दिया बालों को, और आगे से ये देखिए इनकी दो लेयर ऐसे आ गई कि अगर ये कान के पीछे भी करती हैं और आगे से इनका फोरहेड भी कवर कर दिया। और ये देखिए इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, लेयर ऐसे ही गिरेंगे और ये बड़े अच्छे लगते हैं बाल। जब भी आपके पास ऐसा कोई कस्टमर आता है तो आप इस टाइप से कर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए।